इससे पहले बताया था कोट का साइड मारना अब इसका पुरा प्रेसिंग और लाश्ट का काम बताईए इसको पानी लाया के अच्छा से कप्रा को पीचे लेए झाल इसी तरह से चारो पल्ला में इसी तरह से हम इसको चिर्वा कर लेंगे इसको प्रेटी पारेंगे कि यह कालर के पास यहां पर हम चैटका मार लेंगे जिससे अपरेस मारेंगे तो दोनों पर अप्ची रवा हो जाएगे कि यहां पर यहां प्रशकर लेंगे इसको पर लेंगे झाल झाल इसको हम पल्टी मारेंगे यहां ऐसे लेंगे ऐसे पल्टी मारेंगे बढ़ कि पल्टी मारेंगे नहां कर दाने यहां पल्से लेगास कि सबसे पहले हम इस पता पर अच्छा से बैठा कि इस तरी मार लेंगे तो मानने को बाद इसको फोल्ड करेंगे कि इसमें भी और प्रेस लगेंगे तो यह इस तरह मैंठेंगे कि इसमें भी और लेंगे तो यह इस तरह मैंठेंगे अब इसको ऐसे पकड़ लेंगे इसको ऐसे पकड़ के नीचे खिशना आए इसको ताकि यह रिंकल जिता भी खतम हो जाए और कि अब यह देखिए कालर जैसा बैठना था उस तरह बैठ गई है और अंदर के हिस्सा में विल्कुल ऐसा देखिए अब इसके वाद हम क्या करेंगे यहां पर करेंगे इसको खतम करेंगे सबसे पहले क्या करेंगे इसको एक बराबर करके फोल्ड कर लेंगे इसको एक बराबर करके फोल्ड कर लेंगे करेंगे इसको दो शेजिया ठाल करेंगे प्रपड़र करवे इसको देखिए अब्स प्रपड़र कर दो बराबर कि क्या करेंगे पीछे से यहां पकरेंगे एक बैक पल्ला पकरेंगे पिर यहां पर मार के रहां लेगे करेंगे पिर यह आस्तिन से अचे पकरेंगे यह जोइंट के पास मार करेंगे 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 कि यह स्तर है ना कम से कम आदा इंच कमी रहेगा कि कभी भी पोल्ड की जिगार आदा इंच कम रहेगा अगर इसको नापते हुए कभी अगर ज्यादा हो गया थो क्या थोड़ा सा लटकेंगी तो यह पाहट दिखना नीचाहिए पाहर से कुछ ऐसा दिखेगा आज दिल लगाने के बाद ही हम इसको सलाय मानेगे तो पहले हम जा करेंगे इस पर डबल टेप चिपका देगे ताकि बाद में यह जो फोल्ड है फूले ना यह डबल टेप हम इस तरह रख लेंगे रखने के बाद इसको हम ऐसे चित्पाइगे एक जोएंड के पास रख लेंगे कि जबबत पड़े तो बाद में हम इसको उखार सकते हैं लेकि फिलाल में हम इसको स्वबोट के लिए हम चिपकाएंगे कि जब बाद में हम उखाएंगे पास चिपके जबबदाएंगे रखने कि जबदाएंगे लेकि जब बाद में अबदाएंगे अब एक पलाए से लेंगें यहां पे एक सिलाई मारेंगें तक यह जो प्रेस है ना बाद में यह पुरी इंकल ना दे यह जो है जो कंदी का जोएंड है पिल्कुल यहां से है और एक सिलाई पहार नहीं दिख्रें कि अंदरी रहेगा अब इसमें क्या है कि आस्तिन लगा देंगे और कम्प्लीट हो जाएगी अब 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 आस्तिन लगानों मैं दुस्य वीडियों बताओंगा विडियों बहुत लंबी होजा रही है कि मैं आभ आस्तिन है आस्तिन लगा काम कंप्लीट हो जाईगी अब आज के लिए बस इतना ही तो कोई भी सवाल है कॉमें करें वीडियों चेंशे लगए लाइक करें चैनल पहली वारा इसस्क्राब करें करें